A Letter to God इस कहानी के जो लिखक है G.L. Puentes है वह हुँष समय के महानतफ लिखकों में से एक थी वो एक मेक्सिकन कवी उपानियासका और पत्रकार भी थे कहानी इस्वर में निर्विवार विश्वास होने के विशार के एर्दिगर्द ही गुमती है इस कहानी के बारे में चर्शा करेंगे इस पूरी कहानी को हम समराइस करेंगे वास्तों में यह कहानी एक लैटिन अमेरिकी देश में हो रही है और वास्तों में वहाँ पर एक लेंचो नामा के एक किसान है जो कहानी का नायक है भावान को एक पत्र लेखता है, पत्र में वह सर्वक्तिमान से मदद चाहता है, क्यांकि उससे पता जलता है कि उसकी पूरी फजल की उपज विनासकारी ओला वरिश्ट से नस्ठ हो गई है, तो बस तो हम यहाँ पर देखते हैं कि उसकी 96 गृप से पूरी हो जाती है, यह मरदा पर भी वह सवाल उठाता है, तो हलांकि यह एक मात्र प्राणी थे जिन्होंने वास्तों में भगवान को एक चिट्थे लिखी, तो भगवान के नाम पर पैसे और मदद जो गुम्नाम आदमी ने कितने इनकी हेल्प किया, तो यह पूरी कहानी है, और यह कहानी एक ब तो बहुत यह प्रणा दायक है, और इसमें एक अलग तरगस्क से आपको समझ में आएगा, कि इससे हम क्या सीखते हैं और कैसे हम इससे हम अपने लाइफ में सबख ले सकते हैं, तो ज़धा टाइम ने वेस्ट करते हुए हम इस कहानी का समराइस को देखते हैं, इस कहानी क और उनकी फसल को पूरी तरीके से नश्ट कर दिया लेंचों बहुत दुखी थे लेकिन उनको इस्वर में द्रड़ विश्वास था वह निश्चिंत थे कि भगवान उनकी मता तवस्य करेंगे और साधी वह एक बहुत सीधा साधी आदमी थे लेकिन खेत पर लंबे समय तक का कवान से एक सव पैसे भेजने का अग्रह किया और लिखा कि आप जो है एक सव पैसे हमको यह जीए उस समय वह पोस्ट ऑफिस गए अपना पत्र पोस्ट ऑफिस में पोस्ट बॉक्स में डाल दिया अब यहां से कहानी में जो असली ट्विस्ट है यहीं पर आता है कि आपके क्या हुआ आप देखेंगे तो आपको बड़ा चा लगेगा और आपको यह समझ में आएगा कि कैसे हम अपने जो है हमारे भावनाएं अच्छी हैं तो कैसे हम किसी परिस्टिती में किसी का हैल्प कर सकते हैं और वो हैल्प एक छोटी सी हैल्प हमारे लिए तो ना के से इसके अलावा पोस्ट मास्टर के पास गया और उसने उस अजीब पत्र का प्रदर्शन किया उसको दिखाया कि देखो कैसे यह है पोस्ट मास्टर भी उची तरह से यहां से जब उन्होंने भगवान का पता देखा हलांकि पत्रों को पढ़ने पर वह बहुत कंभीर हो गए उन्होंने इस व्यक्ति की सरहना की जिसने परमेस और पर निर्विवाद विस्वास किया और पैसे के मामले में उससे मदद करने का फैसल लगिया यह एक महत्परून चीज है कि एक जो विस्वास की भगवान उसका मदद करेगा भगवान आपको डाइटरी मदद नहीं करे मतलब लेंचो ने जीतना कहा था लेंचो ने सौ रुपए के लिए कहा था लेंचो दौरा अनुवत के अनुसार कीबल 50 से अधीक पैसे ही खत्र करने में सक्षम हुए पोस्ट पास्टर ने पैसे एक लिफाफ्य में डाल दिये और इसे लेंचो को सम्मोधित किया गया था जो एक लिफाफ़े में डाला और वो लेंचो को देने के लिए उसमें किया गया तो अबिवार को लेंचो एक बार फिर डाग घर में आया जब अगला संडे आया उसमें पूछा कि क्या उसके लिए कोई पत्र है उस समय हो सकता है कि ऐसी कंडिशन थी उस देश में कि घर घर जो है लेटर पहुंच आने के लिए कोई डाकिया नहीं हो अगरता था तो वो भी खुदी जाकर गया तो पोस्ट माश्रा ने पत्र निकाला और उसने लेंचों को दे दिया पैसे देखकर लेंचों है रहान हो गया लेकिन जब उसने पैसे कीने तो भगवान पर कोदित हो गया क्योंकि सो रुपए उसने मागया था सो रुपए था ही नहीं क्योंकि उसे यकीन था कि भगवान से कोई गलती नहीं हो सकती उसका ये यकीन बहुत कीमती है उसे ये यकीन था कि भगवान कोई गल्दी करी नहीं सकता तो उसने कागाज और साहिली और भगवान को एक और पत्त लिख दिया फिर उसने उसे लेटर वाक्स में डाल दिया और वोला यह वही जिठी लिखा होगा कि हमारे मांकी पैसे दो हमने तो सौर वैमागे दे तुमने कमी दिया तो ये जो एक एक जो विश्वास है कि भगवान को जल्दी ही नहीं कर सकता तो उसने सौर वैजरूर दिया होगा बीच में ही इन लोगों ने पोस्ट आफीस बालों ने ही हमारा पैसा बीच कमार दिया तो लेंचों को होँँ से चले जाने के बाद पोस्ट मांशुटार और करमचारियों ने लेटर फिर से पढ़ा इसमें लेंचों ने भगवान से सिकायत की थी कि उन्हें केवल सिर्फ सतर पैसे पाफ्थ हुए सतर पैसे पाफ्थ हुए साथ ही उसने भगवान से इस बाद उसे पांकी पैसे भेजने का अन्रोथ किया था ये पांकी का पैसा भी भेजने थो हलाकि उसने भगवान से मेल के माद हमसे पैसे नहीं भेजने के लिए कहा, उसने लिखा कि डाग घर में करमचारी बदमासों के जुन थे और इस तरह उन्होंने आपके दीवे पैसे जो है शुड़ा लिए, मेरे तक पैसे नहीं पहुंचने दिए, तो रैट, इस कहानी करो देखा आपने, तो यह कहा आपका जरूर पूरा होगा चाहे वो किसी भी पेल्ड में हो, I hope आपने एक कहानी को अची लगी होगी, right, thank you so much for watching this.